सभी दोस्तों को राम राम। देखिए मित्रों, हम लोग बात करने जा रहे हैं राजस्थान के मेले, a to z राजस्थान के मेले, यानी जितने मेले हैं साथियों आपके सवाल बन सकते हैं। मात्र मैं 10 मिनट की क्लास में आपको राजस्थान के मेले पढ़ा के जा रहा हूं और आप वाकई आपका दिल गदगद हो जाएगा कि सर हमें सिलेबस अगर इस तरीके से मिल जाए और इस तरीके से रिवीजन हो जाए तो कोई माई का लाल में ताकत नहीं है जो हमें साथियों परीक्षा में पास होने से रोक सकता है। देखिए आप लोग, यहाँ मैंने सबसे पहले साथियों कौन से प्रदेश का मेला, कौन सा मेला सबसे बड़ा है। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करें जांगल प्रदेश। जांगल प्रदेश आप सब जानते हो बीकानेर के आसपास का भाग कहलाता है साथियों। और जांगल प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है, क्या है? जांगल प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है वह है कोलायत मेला बीकानेर में। कपिल मुनि की तपोस्थली रही है और कार्तिक माह की पूर्णिमा को साथियों इनका मेला लगता है। मैंने ये भी कहा था कार्तिक माह की पूर्णिमा को कौन कौन से मेले लगते हैं, मैंने कहा था ना, आप लोगों को याद होगा साथियों, याद कीजिए उस बात को कि कोलायत के गुरु चंद्रभागा, गुरु मतलब गुरु नानक जयंती, कोलायत के गुरु चंद्रभागा, चंद्रभागा मतलब चंद्रभागा पशु मेला झालावाड़ वाला। गोलायत के गुरु चंद्रभागा पुष्कर में, पुष्कर में, पुष्कर, कोलायत गुरु चंद्रभागा पुष्कर में कार्तिक स्नान करते हैं। तो कोलायत मेला, गुरु नानक जयंती, चंद्रभागा पशु मेला झालावाड़ और पुष्कर मेला सब कहाँ आते हैं साथियों? आपके कार्तिक माह की पूर्णिमा को आते हैं। यहाँ पर कपिल मुनि की तपोस्थली है और कपिल मुनि सांख्य दर्शन के प्रणेता हैं। इसी स्थल के पास कोलायत झील स्थित है। यहाँ पर लोग स्नान करने आते हैं। यहाँ का दीपदान प्रसिद्ध है। तो ये जांगल प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है, ये ध्यान रखें साथियों आप लोग। मेरवाड़ा इसे किसे बोलते थे हम लोग? भाई क्लास रिवीजन के तौर पे, इसलिए फटाफट हमको लेना है और पहले से मैंने स्लाइड बना रखी है कि ताकि आपका समय बचे और यही काम देगा आपकी परीक्षा के समय। तो हम लोग बात करें मेरवाड़ा प्रदेश। मेरवाड़ा प्रदेश हम किसे कहते हैं साथियों? अजमेर राजसमंद के भाग को हम लोग अजमेर मेरवाड़ा कहते हैं। तो अजमेर मेरवाड़ा का सबसे बड़ा मेला पुष्कर मेला अजमेर है। कार्तिक माह को लगता है साथियों, शुक्ल पक्ष एकादशी से पूर्णिमा तक चलता है। इस मेले में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक आते हैं, सर्वाधिक ऊंटों की बिक्री यहाँ होती है। इस मेले को राजस्थान का रंगीन मेला कहते हैं। यहाँ पर लोग पुष्कर झील में स्नान करते हैं। पुष्कर को हिंदुओं का पांचवा तीर्थ कहते हैं साथियों। वागड़, वागड़ कहते हैं हम लोग दक्षिणी राजस्थान। देखिए आप लोग डूंगरपुर बांसवाड़ा को बिंदी लग गई, बागड़ हो गया तो भी आपका शेखावाटी प्रदेश का उपनाम कहलाएगा। तो यहाँ का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? वेणेश्वर धाम मेला नवाटापरा में लगता है साथियों। और यहाँ पे आपको पता होगा सोम माही और आप लोगों के जाखम का त्रिवेणी संगम है। और कब लगेगा? माघ माह की पूर्णिमा को मेला लगता है। ठीक है भाई, रिवीजन तौर पे फटाफट देखिए। इस स्थान पर सोम जाखम माही का त्रिवेणी संगम है। यहाँ पर खंडित शिवलिंग की मूर्ति की पूजा होती है। ये ध्यान रखें, आदिवासियों कुंभ कहलाएगा। अगर आदिवासियों का आपको अर्ध कुंभ पूछे तो फिर साथियों सीताबाड़ी मेला जाएगा। खंडित शिवलिंग की मूर्ति की पूजा होती है। आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला है, इसे आदिवासियों कुंभ कहते हैं, बागड़ का कुंभ कहते हैं। आदिवासियों को अर्ध कुंभ साथियों कौन सा कहलाएगा? सहरिया कहलाएगा। सीताबाड़ी का मेला। ध्यान रखना, हाड़ौती प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कब लगता है? मैं पढ़ा चुका हूं कई बार आपको। सीताबाड़ी बारह में लगता है और तिथि ज्येष्ठ माह की अमावस्या को लगता है साथियों।
शहरी जनजाति का सबसे बड़ा मेला है और आपको पता होना चाहिए। शहरी जनजाति के साथियों तीन पंचायत हैं, एक तो पांच लोग होते हैं पंचताई, एक में ग्यारह लोग होते हैं, एक दसिया, एक में चौरासी लोग, चौरासिया पंचायत। सबसे बड़ी पंचायत है चौरासिया, चौरासी लोग होने के कारण चौरासिया कहा है। वे साथियों वाल्मीकि का मंदिर में उसका आयोजन होता है। यह मेला शहरी जनजाति का कुंभ कहलाता है और इस मेले को आदिवासियों का अर्ध कुंभ भी कहा जाता है, यह भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ठीक है, आगे बात करें मत्स्य प्रदेश का मेला कनफटे नाथों का भी साथियों प्रमुख स्थल ध्यान रखें। मत्स्य प्रदेश का सबसे बड़ा मेला भरतरी मेला अलवर है, आपको पता है। भाद्रपद शुक्ला पक्ष की अष्टमी को लगता है साथियों। उज्जैन के राजा थे पिंगला का आपने सुना होगा, उनका पति थे। तो इस मेले को मत्स्य प्रदेश का कुंभ कहते हैं। मत्स्य प्रदेश मतलब अलवर भरतपुर ये इलाका आ गया। उज्जैन के राजा भरतरी की तपोस्थली है, वर्तमान में यह स्थान कनपटे नाथों का प्रमुख स्थल है। सुनते जाना भाई मेरी बात को ना, और रिवीजन के तौर फटाफट करते चलेंगे हम लोग। ये रिवीजन है और शानदार रिवीजन करना है आप लोगों को, शानदार तरीके से रिवीजन करना है साथियों। और इस क्लास को आप दो तीन बार देख जाना, परीक्षा में जाने से पहले दो तीन सवाल आपको यहां मिल जाएंगे, क्योंकि मेले हैं तो मंदिर पे ध्यान रखना इस चीज का। धर्म और जातियों संबंधी बातें हम लोग देखिए, सांप्रदायिक सद्भावना का सबसे बड़ा मेला रामदेवरा। अगर आप लोगों से पूछे साथियों लोक देवियों में, तो लोक देवियों में सबसे बड़ा सांप्रदायिक सद्भावना का सबसे बड़ा मेला है वे सचियाय माता का मेला है। कौन सी माता का मेला? सचियाय माता का मेला। लोक देवियों में साथियों सबसे बड़ा हम लोग कहेंगे सांप्रदायिक सद्भावना के आधार पर सचियाय माता का मेला है। तो सांप्रदायिक सद्भावना का सबसे बड़ा मेला की बात करें साथियों रामदेवरा जैसलमेर समाधि स्थल है। और भाद्रपद शुक्ला द्वितीय को बाबा रामदेव जी ने जन्म लिया, इसलिए साथियों इसे बाबा रा बीज कहते हैं। और एकादशी को समाधि ली। हमारी धर्म बहन साथियों रामदेव जी की हमारी बहन मेघवाल जाति की कन्या साथियों उन्होंने समाधि ली, वे दसवीं को ली। हिंदू जैन सद्भावना का सबसे बड़ा मेला ऋषभदेव मेला है और ध्यान रखना कौन से गांव में लगता है, धुले गांव में। केसर चढ़ाते इसलिए केसरनाथ का मेला भी कहते हैं। धुले गांव, धूली धूव नहीं, धूली धूव कहां है? अलवर में। धूली धूव अलवर में, जो कि साथियों संत लालदास से संबंधित है। हिंदू जैन सद्भावना का हो गया। हिंदू सिख सद्भावना का कोलायत बीकानेर वाला। सिखों का सबसे बड़ा मेला साहवा चूरू कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। गरासिया जनजाति का सबसे बड़ा मेला सियाव मेला है सिरोही में। साथियों इसे हम लोग आम आदमी का मेला कहते हैं और इसे मनखोरों का मेला भी कहते हैं। क्या कहा मैंने? मनखोरों का मेला, आम आदमी का मेला और मनखोरों का मेला भी इसे कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट साथियों। और इसमें गरासिया जनजाति के लोग अपने जीवन साथी को चुनते हैं। वे जनजाति जो अपने जीवन साथी को मेले में चुनती है, आप लोग कहेंगे साथियों कौन सा? गरासिया। क्लियर। भीलों का सबसे बड़ा मेला वेणेश्वर धाम डूंगरपुर हो गया माघ माह की पूर्णिमा को। तो यानी धर्म और जातियों से संबंधित, पहले हमने पढ़ा कौन से क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला कौन सा है और यहां धर्म जातियों से संबंधित मेलों की हमने बात की है साथियों। आगे देखिए, राजस्थान के मेले एक नजर में, ठीक है, आगे बढ़े हम लोग। अब देखिए आदिवासियों कुंभ कहलाता है, वे बागड़ का पुष्कर कहलाता है, आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला है। खंडित शिवलिंग की मूर्ति की पूजा होती है। शहरी जनजाति का सबसे बड़ा मेला सीताबाड़ी का मेला है ना भाई, सीताबाड़ी का मेला। शहरी जनजाति का कुंभ कहते हैं, आदिवासियों का अर्ध कुंभ कहते हैं। ज्येष्ठ माह का अमावस्या को मेला लगता है। मीणों का सबसे बड़ा मेला आपको पता है मित्रों, बनास चंबल सीप का त्रिवेणी संगम बनता है। कहां बनता है? सवाई माधोपुर रामेश्वर धाम पर। तो वहां रामेश्वर धाम सवाई माधोपुर इस स्थान पर बनास चंबल सीप का क्या है, त्रिवेणी संगम है, इसे मीणा प्रयाग कहते हैं साथियों, ठीक है। अब बात करें लोक देवताओं से संबंधित, आपको पता है गोगा जी का मेला कहां लगता है? गोगा मेड़ी हनुमानगढ़, एक ददरेवा चूरू और एक गोगा जी की ओलड़ी। यहां साथियों ध्यान रखें, यहां पे इनकी धुरमेड़ी है, शीर्ष यहां गिरा था इसलिए हम इसे शीश मेड़ी बोलते हैं। और गोगा जी की ओलड़ी, ओलड़ी का मतलब होता है झोपड़ी, तो गोगा जी की ओलड़ी कहां है? सांचौर जालोर में है। भाद्रपद कृष्ण पक्ष की नौमी आए साथियों, तो ध्यान रखना कृष्ण पक्ष आया तो मेला किसका है? गोगा जी का। और यदि ध्यान रखें शुक्ल पक्ष आया तो मेला किसका है? वीर फत्ता जी का। यानी कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष में अंतर है। क्या कहा मैंने कि हमारे पास में भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की नौमी आए, कृष्ण पक्ष आए तो साथियों गोगा जी, और यदि यहां पक्ष शुक्ल आ गया तो ध्यान रखना वीर फत्ता जी का मेला है साथू गांव जालोर में। रामदेव जी का मेला आपको पता है कि बाबा राबीज भाद्रपद शुक्ला द्वितीय कहते हैं साथियों, जन्म लिया, एकादशी को समाधि ली, भाद्रपद शुक्ल पक्ष द्वितीय से एकादशी तक मेला चलता है। और आपको पता है सांप्रदायिक सद्भावना का सबसे बड़ा मेला है, ध्यान रखें आप लोग। यहां बात करें हम लोग वीर तेजाजी मेला। देखिए वीर तेजाजी के मेले साथियों आपको दो पढ़ने पड़ेंगे, एक पशु मेला है पर्वतसर नागौर में, और एक हम लोग साधारण मेले की बात करें तो एक साथियों डायरेक्टली क्या है मेला है, ध्यान रखें आप लोग। क्या कहा मैंने? डायरेक्टली मेला, ये भी आप लोगों को ध्यान होना चाहिए, ठीक है। आगे बात करें हम लोग तो एक आपके हम लोग कहेंगे भाद्रपद शुक्ल पक्ष की दसवीं, दसवीं को देखिए आप लोग यहाँ पे इनका मेला, देवनारायण जी का मेला आसिंद भीलवाड़ा में। और यदि आपसे गांव पूछे कौन सा है, गोठ दड़ावता। ओके भाई, गोठ दड़ावता आसिंद भीलवाड़ा, भाद्रपद शुक्ल पक्ष की सप्तमी को। देव बाबा का मेला नंगला जहाज भरतपुर में, यह मत ध्यान रखना। देव बाबा वे है ग्वालों का देवता है, वाहन भैंसा है। हीरामन बाबा नागौर में साथियों, हीरा राम बाबा, ठीक है, ये ध्यान रखें इनका मेला कब लगता है, ये ध्यान मत रखो आप लोग, ठीक है भाई। आगे बात करें हम लोग, ठीक है, आगे देखें मामदेव जी का मेला हालांकि मंदिर नहीं होता है, लेकिन कहीं पढ़ा है मैंने शालोदरा गांव सीकर इनकी तोरण के रूप में पूजा होती है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे आप लोग, इन कहीं पढ़ने में आया है मेरा इसलिए बता रहा हूं इनको, ठीक है। बाकी मंदिर नहीं होता, इनका तोरण के रूप में पूजा होती है, ठीक है भाई। हाँ, शेखावाटी क्षेत्र में काकड़ में पूजा जाता है। बाबा जुझार जी का मेला इमलोवा सीकर में रामनवमी, बाबू जी का मेला ये पूछ सकता है कोलूमंड जोधपुर, जोधपुर में और चैत्र अमावस्या को, ठीक है भाई। आगे बात करें हम लोग, देखिए यहां पे लोक देवियों की बात करें, अधिकांश लोक देवियों का जो मेले है, क्या कहा मैंने, अधिकांश लोक देवियों को मेले है वे ध्यान रखना आप लोगों के नवरात्रों में लगते हैं। अधिकांश के, कैला देवी को एकादा को छोड़ देंगे तो सबका नवरात्रों में लगता है, लेकिन कैला देवी का नहीं लगता, शीतला माता का नहीं लगता। तो देखिए शीला माता, शीला माता का मेला चैत्र आश्विन माह के नवरात्रों में लगता है आमेर में। आपको पता है साथियों, मानसिक लाया था पूरी बंगाल से और इच्छा अनुसार चरणा चरणामृत मिलता है और कछुआ वंश की इष्ट देवी है। जीर्ण माता का मेला कहां लगता है? रेवासा सीकर में लगता है। कब लगता है? चैत्र और आश्विन माह के नवरात्रों में लगता है, यह भी आप लोग ध्यान रखेंगे। करणी माता के मेले की बात करें साथियों तो देशनोक बीकानेर में लगेगा, यह भी नवरात्रों में लगता है। दधिमती माता का नागौर में, ध्यान रखना गोठ दड़ावता है और ये गोठ मांगलोद है। गोठ मांगलोद पूछे आप लोगों से, गोठ मांगलोद, तो गोठ मांगलोद नागौर में और गोठ दड़ावता ये ध्यान रखें आप लोग भीलवाड़ा में। ठीक है भाई। शीतला माता के मेला की बात करें तो चाकसू जयपुर में है। चैत्र माह कृष्ण पक्ष की अष्टमी को आपको पता है गुड़ला त्योहार, आपकी पता है बासोड़ा त्योहार मनाते हैं, तो ये अलग है, ये ध्यान रखिए आप लोग, इनका मेला अलग है। बाकी तो लगभग का कहां है, कैला देवी का भी नहीं आएगा नवरात्रों में। खंडित मूर्तियों की पूजा होती है, आपको पता है शीतला माता, शीतला माता के मेले को बैलगाड़ी का मेला कहते हैं। कैला देवी का मेला करौली में, यह भी ध्यान रखना, चैत्र महा शुक्ल पक्ष की अष्टमी को लगता है, लखी मेला कहलाता है। ठीक है, ये ध्यान होना चाहिए आप लोगों को। ब्राह्मणी माता कहां लगता है? शोरसैन अंता बारह में लगता है। वे देवी जहां देवी की पीठ की पूजा होती है, पीठ का ही श्रृंगार होता है। रानी सती का मेला झुंझुनू में है और भाद्रपद अमावस्या को लगता है। साथियों लोक संतों की बात करें, दादू दयाल जी का मेला नारायण जयपुर में है। दादू दयाल जी नारायण नारायण करते दुनिया को छोड़ गए जयपुर में। ठीक है, जाम्बू जी का मेला मुकाम बीकानेर में है। फाल्गुन माह और आश्विन माह की अमावस्या को लगता है। ये फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष की अष्टमी को लगता है। ठीक है भाई, सब मैंने याद करवा रखे हैं पहले आप लोगों को। जो बच्चा नया है तो वे जाके देखें मेलों की क्लास में। जसनाथ जी का मेला कतरेसर बीकानेर में, अग्नि नृत्य फूलडोल मेला शाहपुरा भीलवाड़ा में। राम स्नेही संप्रदाय के मेले को हम फूलडोल मेला कहते हैं। कहा था मैंने एकम को धुलंडी के साथ पांच रंगों से कह लेंगे। चैत्र कृष्ण पक्ष, एकम को धुलंडी, पंचमी को रंग पंचमी और एकम से पंचम तक चैत्र महा कृष्ण पक्ष, एकम से पंचम तक कृष्ण पक्ष और आएगा। अन्नकूट महोत्सव राजसमंद में साथियों, कब? गोवर्धन के दिन। गोवर्धन कब आता है? कार्तिक माह शुक्ल शुक्ला एकम को गोवर्धन आता है। मैं सब करवा चुका हूं आपको। तो अन्नकूट महोत्सव राजसमंद में और गोवर्धन के दिन यानी कार्तिक माह, और कार्तिक माह की हम लोग बात करेंगे शुक्ल पक्ष के एकम को। मुसलमानों के सबसे बड़ा उर्स ख्वाजा मोहम्मद चिश्ती का उर्स अजमेर में, यह मुसलमानों का सबसे बड़ा उर्स है और एक रजब से छह रजब तक लगता है। इसका उद्घाटन भीलवाड़ा का गोरी परिवार करता है। पंजाब शाह का उर्स अजमेर में करवा चुका हूं, मलिक शाह का जालोर में, तारकिन का उर्स देखिए साथियों हमीमुद्दीन नागौरी, क्या कहा मैंने? हमीमुद्दीन नागौरी। तो हमीमुद्दीन नागौरी की हम लोग बात करें तो हमीमुद्दीन कहाँ? नागौरी, नागौर में है, और इन्हें सन्यासियों का सुल्तान कहते हैं। क्या कहा मैंने? सन्यासियों का सुल्तान कहते हैं, सन्यासियों का सुल्तान कहते हैं, सुल्तान ए तारकीन ख्वाजा मोहम्मद चिश्ती साहब ने किया था। भाई सुपर फास्ट स्पीड इसलिए है क्योंकि साथियों हमें रिवीजन करना है और फटाफट चलना है आगे, ये ध्यान रखें। बाकी ट्रिक्स के साथ, कहानी के साथ मैं बहुत कुछ करवा चुका हूं आप लोगों को, ठीक है। ये स्पेशल क्लास है केवल रिवीजन के लिए। यह अजमेर की चिश्ती के उर्स बाद राज्य का सबसे बड़ा उर्स, मुस्लिम उर्स सबसे बड़ा चिश्ती का है। दूसरा उर्स साथियों बात करें हम लोग तो चिश्ती साहब के बाद दूसरा ये है, ठीक है, हमीमुद्दीन नागौरी की दरगाह है। गागरोन के दुर्ग मीठा शाह का उर्स है। गलियाकोट डूंगरपुर में है, चोटीला पीर पाली में है, नरड़ के पीर, ठीक है, चिड़ावा का धनी कहते हैं, चिड़ावा झुंझुनू में है, ये ध्यान रखें। नरड़ के पीर जन्माष्टमी को उनका उर्स लगता है, शेखावाटी क्षेत्र का सबसे बड़ा उर्स है। तो साथियों इन क्लासों को आप लोग एक बार में नहीं, दो तीन बार देखेंगे, और तब तक आप परीक्षा हॉल में जाए उससे पहले इनको देखना है, बढ़िया तरीके से इनको पढ़ना है और बढ़िया तरीके से आपको देखना है। क्या कहा मैंने? अच्छी तरीके से पढ़ना है, अच्छी तरीके से तैयार करना है, दो से तीन बार इन क्लासों को देख लेना, स्पीड बढ़ा के आपका बेड़ा पार हो जाएगा, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है साथियों। पांच घंटे मेले पड़े तो ही बात, और अगर आप लोगों ने मैंने छटनी करके क्रीम आपको देने का प्रयास किया साथियों। धन्यवाद, राम राम साहब, thank you भाई। लाइक जरूर किया करो क्लास को आप लोग।